नमस्कार दोस्तों आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा shri ram teerath मंदिर। जी हाँ दोस्तों, श्री राम तीरथ मंदिर रामायण की रचना, lav-कुश जन्म और अश्वमेध यज्ञ से जुड़ा है amritsar का ये तीर्थ। जी हाँ दोस्तों, मान्यता है इस तीर्थ स्थान पर ही महर्षि वाल्मीकि ने की थी रामायण की रचना। जी हाँ दोस्तों, ऐसा माना जाता है कि इस तीर्थ स्थान पर ही महर्षि वाल्मीकि ने की थी रामायण की रचना। जी हाँ दोस्तों, अश्विन महीने के शुक्ल पक्ष की दशमी तिथि पर भगवान राम की जीत का पर्व दशहरा मनाया जाएगा। इस युद्ध का जिक्र महर्षि वाल्मीकि रचित रामायण में मिलता है। मान्यता है कि वाल्मीकि द्वारा 24,000 छंदों वाली रामायण जिस जगह पर लिखी गई वह amritsar में है, जहां वर्तमान में श्री राम तीरथ मंदिर बना हुआ है। जी हाँ दोस्तों, lav-कुश के जन्म से जुड़ी है जगह। जी हाँ दोस्तों, श्री राम तीरथ मंदिर भगवान राम को समर्पित है। ऐसी मान्यता है कि यहाँ महर्षि वाल्मीकि का आश्रम और एक कुटी थी, इसलिए इसे वाल्मीकि तीरथ मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ वाल्मीकि जी की 8 फीट ऊंची गोल्ड प्लेटेड प्रतिमा स्थापित की गई है। मान्यता है कि भगवान राम द्वारा माता sita का परित्याग करने के बाद वाल्मीकि जी ने sita जी को इस जगह पर अपने आश्रम में आश्रय दिया था। यहीं पर lav और kush का जन्म हुआ था। महर्षि वाल्मीकि ने रामायण की रचना भी यहीं की थी। इसी आश्रम में उन्होंने lav और kush को शस्त्र चलाने की शिक्षा भी दी थी। जी हाँ दोस्तों, सरोवर की परिक्रमा। जी हाँ दोस्तों, जब राम जी ने अश्वमेध यज्ञ के लिए घोड़ा छोड़ा था। जी हाँ दोस्तों, जब राम जी ने अश्वमेध यज्ञ के लिए घोड़ा छोड़ा था तब इसी स्थान पर lav-कुश ने उस घोड़े को पकड़ा था और राम जी से युद्ध भी किया था। इस मंदिर के पास ही एक सरोवर है। जी हाँ दोस्तों, इस मंदिर के पास ही एक सरोवर है जिसे बहुत पावन माना जाता है। मान्यता है कि इस सरोवर को हनुमान जी ने खोदकर बनाया था। जी हाँ दोस्तों, ऐसी मान्यता है कि इस सरोवर को हनुमान जी ने खोदकर बनाया था। इस सरोवर की परिधि 3 किलोमीटर है। सरोवर में नहाने के बाद भक्त इस सरोवर की परिक्रमा करते हैं। यहाँ प्राचीन बावड़ी भी है। माना जाता है कि sita माता यहाँ स्नान किया करती थीं। इस बावड़ी में स्नान कर महिलाएं संतान पाने की प्रार्थना करती हैं।
जी हाँ दोस्तों, लगता है 4 दिवसीय मेला। मंदिर के पास ही प्राचीन श्री रामचंद्र मंदिर, जगन्नाथपुरी मंदिर, राधा कृष्ण मंदिर, राम लक्ष्मण sita मंदिर, महर्षि वाल्मीकि जी का धूना, sita जी की कुटिया, श्री लक्ष्मी नारायण मंदिर, sita राम मिलाप मंदिर जैसी खास धार्मिक जगह हैं जो रामायण की याद दिलाते हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर 4 दिवसीय मेला लगता है। मंदिर के पास ही प्राचीन श्री रामचंद्र मंदिर, जगन्नाथपुरी मंदिर, राधा कृष्ण मंदिर, राम लक्ष्मण sita मंदिर, महर्षि वाल्मीकि जी का धूना, sita जी की कुटिया, श्री लक्ष्मी नारायण मंदिर, sita राम मिलाप मंदिर जैसी खास धार्मिक जगह हैं जो रामायण की याद दिलाते हैं। लोग इस मंदिर में आकर ईंटों के छोटे छोटे घर बनाकर मन्नत मांगते हैं कि हमें अपने स्वयं के घर की प्राप्ति हो। कार्तिक महीने की पूर्णिमा के दिन shri ram teerath मंदिर में 4 दिनों के वार्षिक मेले का आयोजन किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, कार्तिक महीने की पूर्णिमा, जी हाँ दोस्तों, कार्तिक महीने की पूर्णिमा के दिन shri ram teerath मंदिर में 4 दिनों के वार्षिक मेले का आयोजन किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, तो आज मैंने आपको बताया shri ram teerath मंदिर रामायण की रचना lav kush जन्म और अश्वमेध यज्ञ से जुड़ा है amritsar का ये तीर्थ। जी हाँ दोस्तों, मानता है कि इस तीर्थ स्थान पर ही महर्षि वाल्मीकि ने रामायण की रचना की थी और यहीं sita माँ भी रही थी और यहीं पर lav kush को शस्त्र विद्या सिखाई थी। जी हाँ दोस्तों thanks for the watching my YouTube video.